तो ये था हमारे कल के वीडियो का अंत, जिसमें हमने पढ़ा था कि जब दो वाक्य बिफोर या आफ्टर से जुड़े हैं तो उन्हें किस प्रकार से हम ट्रांसलेट करेंगे इंग्लिश में। तो आज की इस वीडियो में हमें पढ़ना है present perfect continuous, past perfect continuous और future perfect continuous. और ये आज की हमारी जो वीडियो होगी ये टेंस की लास्ट वीडियो है। इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं यूज, जैसे कहाँ पे हम कैन का यूज करते हैं, कहाँ पे मे का यूज करते हैं। तो इस प्रकार के जितने भी इम्पोर्टेंट यूज होंगे उन्हें हम अगले वीडियो से पढ़ेंगे। तो यहाँ से देखिए, पहले आता है हमारा present perfect continuous. तो ये सेंटेंस सॉरी ये टेंस जब आएगा हमारे सामने तो हम इसे किस प्रकार से पहचानेंगे। तो आपको याद रखना है कि जिस वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, खड़ा है, पड़ा है आदि समय के साथ है। देखिए, जो आपने कंटिन्यूअस पढ़ा था इससे पहले उसमें केवल रहा है, रही है था, लेकिन यहाँ पे जब परफेक्ट कंटिन्यूअस कहा जाएगा तो उसमें रहा, रही, रहे के साथ समय भी आ जाएगा। तो सिंपली आप उससे रिलेट करके इसको याद कर लीजिए कि अगर कंटिन्यूअस है तो लास्ट में रहा, रही, रहे आएगा, और अगर परफेक्ट कंटिन्यूअस है तो रहा, रही, रहे के साथ समय भी आएगा उसमें। अभी आगे हम इसको समझेंगे। अब यहाँ से देखिए past perfect continuous को हम कैसे समझेंगे। तो जिस वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे, खड़ा था, पड़ा था आदि शब्द समय के साथ आएगा तो उसे हम क्या कहेंगे, past perfect continuous कहेंगे। और जिस वाक्य के अंत में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे आदि शब्द समय के साथ आएगा उसे हम future perfect continuous कहेंगे। अब इसमें आपको सिंपली याद रखना क्या है कि देखिए, जो हमने परफेक्ट का रूल पढ़ा था उसमें क्या था, हैज और हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म हमने यूज की थी। तो इसमें भी present perfect continuous में भी हैज और हैव आएगा, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी सेंटेंस या जो भी हमने टेंस पीछे पढ़ा है अगर उसमें हमने कंटिन्यूअस शब्द का यूज किया है तो इसका मतलब हम वर्ब की इंग फॉर्म यूज करेंगे, अर्थात वर्ब में आईएनजी लगा के सेंटेंस को बनाएंगे। तो यहाँ से सिंपली हमारा रूल क्या हो जाएगा, हैज, हैव और इसमें बढ़ जाता है हमारा क्या, बीन, वर्ब की ing form, object, since, for, time. तो इसमें आता है हैज, हैव और बीन। आपको बस इतनी चीज़ें को चीज़ों को याद करना है, ये इतना याद रखना है। हैज, have, been, उसके बाद वर्ब की ing form, object, since, for और लास्ट में टाइम। वैसे इसमें क्या आएगा, हैड बीन आएगा। हैड बीन, वर्ब की ing form, object, since, for, time. उसके बाद हम इसमें देखिएगा, इसमें क्या आएगा, will have, Will have been, यहाँ से इसमें आएगा हमारा will have been. ऐसे ही आगे भी आप इसका रूल देख सकते हैं। यहाँ से देखिए हमने इसको शॉर्ट में लिखा है, ये सेम जैसे ऊपर अफर्मेटिव का रूल है वही रहेगा, बस इसके आगे आप सब्जेक्ट लगाएंगे, सब्जेक्ट फिर हैड not been और इसके बाद फिर आप यहाँ से इसको लिख सकते हैं working form object since for time. उसके बाद यहाँ से यहाँ भी आप देखिएगा, इसके पहले हम क्या लगाएंगे, सब्जेक्ट, उसके बाद will shall not have been और वर्ब की ing form object since for time. तो इस प्रकार आप इसे अगर फेयर पे इसे लिख रहे हैं तो अच्छे से लिखिएगा पूरा इसे। अब कंटिन्यूअस का रूल क्या होगा, इसमें आएगा W H has have subject been working form object since for time. वैसे यहाँ भी देख सकते हैं आप कि W H had subject been working form object since for time. चलते हैं आगे और कुछ क्वेश्चंस इस पे करते हैं। तो यहाँ से पहला हमारा क्वेश्चन है कि वह एक बजे से अपनी किताब पढ़ रहा है। देखिए इसे लगाने से पहले हम लोग एक छोटी सी चीज़ है जिसे हम समझ लेते हैं। पहले हमने देखा है यहाँ पे सिंस और फॉर, इसमें हमें यूज करना है क्या, सिंस और फॉर। तो सिंस का प्रयोग कहाँ पे होगा और फॉर का प्रयोग कहाँ पे होगा, ऐसे याद रखिएगा आप कि निश्चित समय के लिए हम क्या किसका प्रयोग करेंगे, जो समय निश्चित रहेगा उसके लिए हम सिंस का प्रयोग करेंगे, और जो समय अनिश्चित रहेगा, अनिश्चित समय के लिए हम फॉर का प्रयोग करेंगे। अब निश्चित का मतलब क्या होगा, देखिए अगर कहा जाए कि वह दो बजे से क्रिकेट खेल रहा है, दो बजे से मतलब यहाँ पे समय निश्चित है कि वो दो बजे से क्रिकेट खेल रहा है। और अगर हम ये कहें कि वह दो घंटे से क्रिकेट खेल रहा है, दो घंटे से, तो ये समय अनिश्चित होगा। लेकिन मतलब ये है कि जहाँ पे समय बताया गया रहेगा कि दो बजे से या तीन बजे से या चार बजे से खेल रहा है, वो हमारा निश्चित समय कहलाएगा। और यदि सेंटेंस में ऐसा कहा जाए कि दो घंटे से या तीन घंटे से या चार घंटे से, तो वो समय जो हमारा होगा वो अनिश्चित होगा। ऐसे ही हम कह सकते हैं। आगे हम ये कहेंगे कि वो वह एक हफ्ते से स्कूल नहीं आ रहा है। अब यहाँ एक हफ्ते की जो बात की गई की गई है वो अनिश्चित है। अगर यहीं पे ये रहता कि वह सोमवार से स्कूल नहीं आ रहा है तो वो हमारा किस में आ जाता, निश्चित में आ जाता। अब जैसे हम कहें वह दो वर्षों से बाजार नहीं जा रहा है, वह दो वर्षों से बाजार नहीं जा रहा है। अब दो वर्ष का मतलब है कि ये समय निश्चित नहीं है। लेकिन यही हम कह दें अगर कि वो 2018 से बाजार नहीं जा रहा है, तो इसका मतलब हो गया कि ये समय हमारा क्या है, निश्चित है।
तो इसे आप कहीं लिख लीजिएगा कि निश्चित समय के लिए सिंस का तथा अनिश्चित समय के लिए फॉर का प्रयोग करते हैं। अगर और डिटेल में इसे आपको समझना है तो जैसे हमने यहाँ पे नीचे इसे लिखा है कि दो बजे और यहाँ दो घंटे 2018 और यहाँ पे नीचे लिखिएगा दो वर्ष, तो बाद में इसे आपको समझने में आसानी होगी। अब क्वेश्चन को हम बनाते हैं। क्या क्वेश्चन है हमारा, वह एक बजे से अपनी किताब पढ़ रहा है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, टेंस को पहचानना है। लास्ट में रहा है आया, इसका मतलब तो हम ये समझ गए कि ये कंटिन्यूअस है। और इसमें देखिए एक बजे से, अब समय भी आ गया है तो समय और रहा है दोनों एक साथ आया, इसका मतलब ये हमारा कौन सा टेंस हो जाएगा, present perfect continuous हो जाएगा। अब इसमें हम देखेंगे कि ये कौन से फॉर्मेट का है, अफर्मेटिव है, निगेटिव है, इंट्रोगेटिव है या, या इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव है। तो यहाँ से आप इसे देख के ये समझ सकते हैं कि ये हमारा इन, सॉरी अफर्मेटिव सेंटेंस है। अब हम इसे अफर्मेटिव के रूल पे बनाएंगे। तो पहले हमारा क्या आएगा, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है, वह, वह को हम लिखेंगे ही। उसके बाद हमें यूज करना है हैज या हैव। तो पीछे हमने पढ़ा है कि सिंगुलर के साथ, सिंगुलर नाउन या प्रोनाउन के साथ हम हैज का प्रयोग करते हैं और प्लूरल नाउन या प्रोनाउन के साथ हैव का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हमारा ही क्या है, वह क्या है, एक वचन है, सिंगुलर है, तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे, ही। उसके बाद आता है बीन, तो यहाँ पे हम यूज कर लेंगे बीन। उसके बाद वर्ब की इंग फॉर्म। वर्ब हमारा क्या है, पढ़ना, तो पढ़ने का क्या हो जाएगा, रीड, और इसमें हमें जोड़ना है आईएनजी, तो ये हमारा हो जाएगा रीडिंग। उसके बाद ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है इसमें, वह एक बजे से क्या पढ़ रहा है, अपनी किताब पढ़ रहा है, तो यहाँ पे अपनी किताब his book. उसके बाद क्या आएगा हमारा, सिंस फॉर। एक चीज आप ध्यान रखिएगा इसमें कि इस रूल में हमने अदर को इंक्लूड नहीं किया है। अदर का जो यूज होगा यहाँ पे जो हमने ऑब्जेक्ट लिखा है इसके बाद होगा। अगर सेंटेंस में ऑब्जेक्ट, सॉरी, अगर सेंटेंस में अदर है तब हम ऑब्जेक्ट के बाद अदर का यूज करेंगे। अभी इसमें अदर का यूज नहीं हुआ है इसलिए हम यहाँ से अब आगे बढ़ेंगे और सिंस और फॉर में से कोई एक यूज करेंगे। यहाँ पे लिखा है एक बजे, अर्थात समय हमारा क्या है, निश्चित है, तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, सिंस और समय इसके बाद यूज करेंगे वन ओ क्लॉक।
अब यहाँ से हम एक चीज़ और देखते हैं। यहाँ पे देखिए, अगर आपके सामने लिखा आ जाए दस बजे तो आप उसे कैसे लिखेंगे? टेन ओ क्लॉक। जैसे वहाँ पे आया क्या, एक बजे से, तो उसे हम लिखेंगे वन ओ क्लॉक। अगर वहाँ पे आता सवा दस या सवा एक तो उसे हम क्या लिखते? क्वार्टर past टेन। अगर वहाँ पे आता साढ़े दस तो उसे हम लिखते हाफ past टेन। अगर पौने दस आता तो वहाँ पे हम क्या लिखते? क्वार्टर टू टेन। दस बजकर पाँच मिनट को हम क्या लिखेंगे? फाइव past टेन। और दस बजने में पाँच मिनट बाकी को क्या लिखेंगे? फाइव टू टेन। तो ये कुछ शब्द हैं जिन्हें आपको याद करना है। इसका यूज अगर आपको सेंटेंस में करना पड़े तो अगर ये याद है आपको तो उसे आप यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारा आता है दूसरा क्वेश्चन, वह तीन दिन से अंग्रेजी नहीं पढ़ रहा है, तो इसे आप स्वयं अपने से लगा के इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दें। हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, क्या वह दो महीने से पढ़ने आ रहा है? तो यहाँ से देखिए, क्या पहले तो हमें टेंस पहचानना है, कौन सा टेंस है। लास्ट में रहा है आया, इसका मतलब कंटिन्यूअस है, और समय भी इसमें आ गया, इसका मतलब परफेक्ट कंटिन्यूअस है। अब इससे हम पूरे इसको और इसको मिला के ये समझेंगे कि ये कौन सा टेंस है। तो ये टेंस हमारा हो जाएगा present perfect continuous, और इसमें आ गया है क्या, तो क्या को हम बनाएंगे यहाँ से इंट्रोगेटिव वाले रूल से। तो सबसे पहले हमें यूज करना है डब्ल्यू एच, लेकिन जब भी सेंटेंस के स्टार्टिंग में क्या, क्यों, कब, कैसे आता है तो हम डब्ल्यू एच का प्रयोग नहीं करते हैं। तो हम सेंटेंस को स्टार्ट करेंगे हैज़ या हैव से। हैज़ या हैव से सेंटेंस को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें सब्जेक्ट पता होना चाहिए कि वो सिंगुलर है या प्लूरल है। तो यहाँ से सब्जेक्ट हमारा क्या है, वह। वह क्या होता है, एक वचन, अर्थात सिंगुलर होता है। तो सिंगुलर नाउन के साथ हम किसका यूज करेंगे, हैज़ या हैव का। तो यहाँ पे हम लिखेंगे हैज़। उसके बाद आएगा सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट हमारा हो जाएगा ही। उसके बाद बीन, बीन हो गया। उसके बाद वर्ब की इंग फॉर्म, वर्ब हमारा क्या है, आना। तो आना का क्या हो जाएगा, कम, और कम में हम क्या लगा लेंगे, I N G. तो ये, ये हमारा हो जाएगा कमिंग। उसके बाद क्या आएगा, ऑब्जेक्ट। तो क्या या किसको लगा के जब हम इस सेंटेंस में प्रश्न करेंगे तो हमें ऑब्जेक्ट मिलेगा। चलिए देखते हैं, वह दो महीने से किसको आ रहा है या क्या आ रहा है। वाक्य हमारा सही नहीं बनेगा, इसका मतलब इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है। देखिए यहाँ पे आना और पढ़ने, ये दोनों हमारा वर्ब हो गया। तो यहाँ पे हम इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव है, इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव का यूज करेंगे यहाँ पे। तो किसी भी वर्ब से पहले हम टू लगा के इन्फिनेटिव बनाते हैं। तो यहाँ पे पढ़ने के पहले हम क्या लगाएंगे, टू, और यहाँ पे हो जाएगा हमारा रीड। उसके बाद क्या आएगा हमारा सिंस या फॉर। तो दो महीने समय हमारा निश्चित नहीं है, अगर यहीं पे रहता जनवरी फरवरी मार्च तो वो हमारा निश्चित समय कहलाता। तो यहाँ पे समय निश्चित नहीं है तो हम यूज करेंगे फॉर का, ठीक है। उसके बाद आता है लास्ट में टाइम, फॉर टू मंथ्स। तो हमारा वाक्य क्या बन जाएगा, has he been coming to read for two month. और यहाँ पे बचता है हमारा लास्ट सेंटेंस, जो इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव का रूल है, इसे आपको स्वयं लगाना है और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अब हम चलेंगे आगे और देखेंगे past perfect continuous. तो past perfect continuous को भी पह-, सबसे पहले हमको क्या करना है, उसको पहचानना है कि वो कौन सा टेंस है। अगर लास्ट में रहे थे, रहा था, रही थी, समय के साथ आएगा तो वो हमारा past perfect continuous होगा। तो यहाँ पे पहला हमारा वाक्य है, वह सब दो महीने से क्रिकेट खेल रहे थे। तो ये हम बनाएंगे कुछ इस प्रकार से। पहले क्या आएगा हमारा सब्जेक्ट, तो ये हमारा हो गया सब्जेक्ट, सॉरी सब्जेक्ट के बाद आ-, आएगा हमारा हैड। तो यहाँ पे एक ही हेल्पिंग वर्ब है, तो सिंपल इसको हमें देखना ही नहीं है कि किसका सिंगुलर के साथ यूज करना है या प्लूरल के साथ यूज करना है। उसके बाद आएगा बीन, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे बीन। उसके बाद वर्ब की इंग फॉर्म, वर्ब हमारा क्या है, खेल रहे थे, मतलब खेलना यहाँ पे वर्ब है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्ले और इसमें जोड़ेंगे I N G, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट हमारा क्या है इसमें, क्रिकेट, पीछे से भी हम पढ़ते आ रहे हैं इसको, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट हमारा क्या हो जाएगा, क्रिकेट। अब क्रिकेट के बाद हम यहाँ पे आगे क्या लिखेंगे, सिंस या फॉर, ठीक है। तो समय देखिए दो महीने, दो महीना क्या है, ये समय निश्चित नहीं है और ये अनिश्चित समय है, इसलिए हम किसका प्रयोग करेंगे, फॉर का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ से हम लिखेंगे फॉर टू मंथ्स। लास्ट में हमारा समय आता है तो समय को हम लिख लेंगे यहाँ पे। तो सेंटेंस हमारा बन गया he had been playing cricket for two months. उसके बाद इस सेंटेंस को आपको स्वयं बनाना है। अब हम बात करेंगे लास्ट वाले सेंटेंस की, इसे भी आप स्वयं से करने का प्रयास करिएगा। लास्ट हमारा सेंटेंस है, वह तीन बजे से कहानी क्यों पढ़ रहा था। तो देखिए यहाँ बीच में आ गया क्यों, तो क्यों को हम पहले डब्ल्यू एच का यूज करेंगे, तो वाई, उसके बाद हैड, उसके बाद क्या आएगा? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हमारा क्या है? वह, तो यहाँ पे लिखेंगे ही। उसके बाद नॉट और उसके बाद बीन। उसके बाद वर्ब की इंग फॉर्म। वर्ब क्या है इसमें? पढ़ना। तो पढ़ने का क्या हो जाएगा? रीड। अब रीड में हमको जोड़ना है I N G, I N G भी हम लगा लेंगे इसमें। उसके बाद क्या आएगा? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है इसमें? सॉरी, यहाँ पे हमारा सेंटेंस कुछ गलत था। अब देखिए, अब सेंटेंस सही होगा। वह तीन बजे से कहानी क्यों नहीं पढ़ रहा था, ये हमारा सेंटेंस है। तो अगर इसमें नॉट नहीं रहता तो जो हमने यहाँ पे नॉट यूज किया है उसे नहीं करते। जैसे इससे पहले हमने यहाँ पे नॉट, अगर यहाँ पे ऐसे समझ लीजिए कि अगर यहाँ पे नॉट नहीं होता तो हम नॉट का यूज नहीं करते। अब देखिए यहाँ से हमने लिख लिया, कहाँ तक हम कर चुके थे इसे, वर्ब की इंग फॉर्म तक, मतलब वर्ब हम लगा चुके थे। अब क्या आएगा हमारा ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट क्या या किसको से सेंटेंस में प्रश्न करने पे मिलता है। तो वह तीन बजे से क्या पढ़ा रहा था, आ, क्या पढ़ रहा था, कहानी। तो यहाँ पे हमारी कहानी जो है ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे स्टोरी और उसके बाद आएगा हमारा सिंस या फॉर। तो देखिए यहाँ पे तीन बजे समय हमारा क्या है, निश्चित है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्या, सिंस थ्री ओ क्लॉक। तो ये हमारा सेंटेंस बन जाएगा, why had he not been reading story since three o'clock. तो इन दोनों क्वेश्चंस को आप स्वयं स्वयं से करने का प्रयास करिएगा। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस को ही आ, को भी सबसे पहले हमको सेंटेंस को पढ़ने के बाद उसे पहचानना है, उसके बाद देखना है कौन सा फॉर्मेट है। फॉर्मेट देखने के बाद हमें उस रूल से उसको लगाना है। तो यहाँ पे पहला हमारा सेंटेंस है। चलिए इस बार दूसरा क्वेश्चन लगाते हैं। पहला आप स्वयं से करने का प्रयास करिएगा, दूसरा लगाते हैं। वह आधे घंटे से पतंग नहीं उड़ा रहा होगा। रहा होगा आया लास्ट में, और यहाँ पे आधे घंटे से मतलब रहा है, रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे। अगर समय के साथ आ जाए तो वो हमारा फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस होता है। तो यहाँ पे है वह आधे घंटे से पतंग नहीं उड़ा रहा होगा। तो ये हमारा निगेटिव का सेंटेंस है। तो इसे हम किस रूल से बनाएंगे, निगेटिव के रूल से बनाएंगे। सबसे पहले हमारा क्या आएगा, सब्जेक्ट आएगा। यहाँ पे ये रूल को पूरा नहीं लिखा गया है, ये जो यहाँ पे लिखा गया है ये देखिए, बस आप इसके जगह चेंज करके ये जो यहाँ पे नीचे हम लिखे हैं इसको लिख लीजिएगा, तो ये आपका बन जाएगा फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस के निगेटिव का रूल। तो यहाँ है वह आधे घंटे से पतंग नहीं उड़ा रहा होगा। सबसे पहले हमारा आएगा सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट क्या है, ही। उसके बाद विल या सेल में से हमें एक का यूज करना है, तो ही के साथ हम क्या लगाएंगे, विल। उसके बाद देखिए विल के बाद आएगा आपका नॉट, तो यहाँ से हम लगा लेंगे नॉट, यहाँ से हम लिखेंगे क्या, नॉट. नॉट के बाद आएगा हैव, और हैव के बाद बीन, और बीन के बाद अब यहाँ से देखिए वर्ब की इंग फॉर्म। वर्ब हमारा क्या है, उड़ाना, तो यहाँ पे हम लिखेंगे फ्लाइंग। उसके बाद क्या आएगा, ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, काइट। उसके बाद हमें यूज करना है किसका, सिंस या फॉर का। तो समय देख लीजिए अब निश्चित है या नहीं, आधा घंटा, आधा घंटा हमारा अनिश्चित समय है, इसलिए हम इसके साथ फॉर का प्रयोग लगा करेंगे। तो for half an hour, half an hour. तो सेंटेंस हमारा क्या बन गया, he will not have been flying kite for half an hour. इसके बाद हम देखते हैं आगे, अगला है क्या वह दो दिनों से अपनी किताब पढ़ रहा होगा। तो क्या स्टार्टिंग में आ गया, इसका मतलब हम डब्ल्यू एच का यूज पहले नहीं करेंगे, विल या सेल से सेंटेंस को शुरू करेंगे। विल और सेल से सेंटेंस को शुरू करने का मतलब है कि उससे पहले हमको सब्जेक्ट का अच्छे से पता होना चाहिए कि वो किस प्रकार का है। अर्थात अगर वो आई और वी है तो हम सेल का यूज करेंगे, अगर वो आई और वी के अलावा कोई और सब्जेक्ट है तो हम वहाँ पे विल का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ से देखिए वह सब्जेक्ट है हमारा, तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, विल. विल के बाद क्या आएगा, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हम यहाँ पे सिंपली लिख लेंगे, ही हो गया। उसके बाद हैव और बीन, have been. उसके बाद वर्ब की इंग फॉर्म, पढ़ रहा होगा, मतलब पढ़ना यहाँ पे क्या हमारा वर्ब है, तो यहाँ से हम लिख लेंगे इसको रीड और इसमें जोड़ेंगे क्या, I N G, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा, ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, अपनी किताब, his book.
उसके बाद सिंस या फॉर। तो दो दिनों से ये हमारा समय क्या है, अनिश्चित है। अगर ऐसे बोलता सोमवार, मंगलवार, बुधवार से, तो वो हमारा समय क्या होता, निश्चित होता। तो अनिश्चित समय के साथ हम क्या यूज करेंगे, फॉर का। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे फॉर टू डेज। तो सेंटेंस हमारा क्या बन गया, will he have been reading his book for two days. अब लास्ट का जो सेंटेंस बचता है इसे आपको स्वयं से करना है और इसका आंसर भी कमेंट बॉक्स में देना है। तो यहाँ पे हमारा टेंस क्या हुआ, ख़त्म हो चुका है। इसके बाद हमें पढ़ना है यूज, और उससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाह रहा हूँ। आपने सुना होगा vocative case के बारे में। इसका भी प्रयोग टेंस में हम किस प्रकार से करेंगे अभी उसको भी देख लेते हैं। देखिए, जो vocative case होता है इसका प्रयोग किया जाता है किसी का भी ध्यान अपनी तर, अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए। जैसे मैं अगर कहूँ कि रवि, पहले हमने बोला रवि तुम झूठ बोलते हो, तो हमने रवि पहले नाम लिया, इसका मतलब क्या हुआ कि हमने रवि को अपनी तरफ क्या किया, आकर्षित किया पहले, उसके बाद हमने उससे कहा कि तुम झूठ बोलते हो। तो किसी के किसी के ध्यान को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, vocative case का प्रयोग करते हैं। और सिंपली जो टेंस रहता है इसको हम उसी टेंस में बनाते हैं। जैसे यहाँ से आप देखिए, रवि तुम झूठ बोलते हो, तो सिंपली हम यहाँ पे पहले लिख लेंगे रवि, कामा लगाए तो हम क्या करेंगे, कामा लगा लेंगे। तुम झूठ बोलते हो, इसका मतलब you tell a लाई। तो देखिए ये हमारा प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस था, इसको हमने प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में बना लिया। अच्छा, इसको एक तरीका और है बनाने का, उसे भी हम देख लेते हैं। यहाँ से देखिए, या तो हम इसको ऐसे भी बना सकते हैं, you tell a लाई, और उसके बाद फुल स्टॉप लगाएं, हम कामा लगाएं यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिख दें, रवि। सॉरी, यहाँ पे फुल स्टॉप क्या करेंगे, लास्ट में लगाएंगे। यहाँ से फुल स्टॉप हटा देते हैं। फुल स्टॉप हमें कहाँ लगाना है, यहाँ लास्ट में, यहाँ पे फुल स्टॉप लगाएंगे। तो या तो आप इसे इस प्रकार से बनाएं या तो इस प्रकार से बनाएं, दोनों ही आपका सही होगा। ठीक है, अब अगला देख लीजिए क्या है कि प्यारे भाइयों एवं बहनों, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। तो यहाँ से पहले देखिए, ये जो प्यारे भाइयों एवं बहनों लिखा है, ये हमारा क्या होगा, vocative case होगा। तो या तो इसे आप पहले लिख लीजिए या तो इसे बाद में लिख लीजिए। तो पहले हम इसको लिखेंगे, तो इसका क्या होगा, डियर brothers and sister sisters. उसके बाद क्या करना है, कामा लगाना है यहाँ पे। मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ, ये कौन सा टेंस हुआ हमारा, ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगा। तो इसको हम बनाएंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट इंडेफिनिट टेंस में। I want to tell you something, तो ये हमारा सेंटेंस बन जाएगा। या तो आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं कि I want to tell you something dear brother and sisters, इसे आप लास्ट में भी लगा सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम आज से क्या करेंगे, इसके बाद वाली जो वीडियो आएंगी उसमें होगा इम्पॉर्टेंट, जितने भी इम्पॉर्टेंट यूजेज होंगे उनको हम करेंगे। उससे पहले ये कुछ वर्ब हैं जिन्हें आपको अपने कॉपी में लिखना है और इन्हें याद रखना है। वैसे तो ये बहुत ज़्यादा है, मैं ये आप या तो Telegram Group, Telegram channal पे भेज दूंगा इसको, या तो आपके व्हाट्सएप नंबर भेज दूंगा, आप वहाँ से इसे लिख लीजिएगा। और डेली आपको इसमें से टेन, दस वर्ब को याद करना है, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये हमारा पहला है जिसमें ग्यारह है, और इसके बाद यहाँ पे छः है। तो अभी सोलह वर्ब को आपको अपने कॉपी में लिखना है और इसे याद करना है। तो चलिए वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद।